बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम quadratic equations का सोल्यूशन फाइंड आउट करेंगे बाय यूजिंग quadratic formula. तो हमारे पास टू काइंड ऑफ क्वेश्चंस है, लेकिन उससे पहले हम लिखेंगे quadratic formula हमारे पास क्या है। quadratic formula आपके पास बराबर होता है x इक्वल टू माइनस का b प्लस माइनस रेडिकल के अंदर b का स्क्वायर माइनस का four a c divided by two a. ये आपके पास quadratic formula है। अब इस quadratic फार्मूले में हम सबसे पहले a, b और c के वैल्यूज़ को लाएंगे, फिर उनको यहाँ पर पुट करेंगे और x की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। अब ये a, b और c के वैल्यूज़ कहाँ से आएंगे ये हम देखेंगे अभी। तो पहला क्वेश्चन है आपके पास सिक्स एक्स का स्क्वायर प्लस का x माइनस का fifteen is equal to zero. अब आपने सबसे पहले a और a, b और c के वैल्यूज निकालना है। इसके लिए आप क्या लिखोगे, comparing the above equation with general या standard form of quadratic equation. So हम लिखेंगे कंपेयरिंग। अब कंपेयरिंग का मतलब क्या है, आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशन बराबर होता है ए एक्स का स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का c is equal to zero. अब देखो यहां पर x का स्क्वायर है, यहां पर भी x का स्क्वायर है, यहां पर x के स्क्वायर के साथ a मल्टीप्लाई हो रहा है और इस केस में सिक्स मल्टीप्लाई हो रहा है। तो इट मींस a की जगह पर यहां पर क्या है, सिक्स है। तो मैं यहां से a की वैल्यू निकालूंगा। कंपेयरिंग का मतलब यही है, यानी a की जगह पर सिक्स आया है तो a is equal to six. फिर x है, यहां पर भी x है, यहां पर b है, यहां पर वन है, तो b आपका किसके बराबर होगा, b is equal to one. फिर यहां पर c है और यहां पर फिफ्टीन है, यहां पर जस्ट फिफ्टीन नहीं है, ये जिस साइन के साथ आएगा, यहां पर भी अगर माइनस आता तो इसको मैं माइनस सिक्स के बराबर लेता, यहां पर अगर माइनस होता तो इसे माइनस वन के बराबर लेता, यहां पर माइनस का फिफ्टीन है तो आपका C B is equal to minus का फिफ्टीन ही होगा। माइनस साइन को आपने साथ में कैरी करना है। अब जैसे ही आपने ए, बी और सी के वैल्यूज निकाला, अब लिखोगे यूजिंग quadratic formula. तो quadratic formula आपके पास क्या है, x is equal to minus का b प्लस माइनस रेडिकल के अंदर b का स्क्वायर माइनस का four a c divided by two a. अब माइनस बी, बी की वैल्यू क्या है, वन है आपके पास, तो माइनस का वन बन जाएगा, प्लस माइनस रेडिकल के अंदर बी का स्क्वायर यानी माइनस वन का स्क्वायर माइनस का फोर, ए आपके पास किसके बराबर है, सिक्स के बराबर है, c आपके पास किसके बराबर है? माइनस फिफ्टीन के बराबर है, डिवाइडेड बाई टू, ए आपके पास किसके बराबर है? सिक्स के बराबर। तो हमने क्या किया, ए बी और सी के वैल्यूज क्वाड्रेटिक फार्मूले में पुट कर दिए। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ पे माइनस का वन आएगा, प्लस माइनस रेडिकल के अंदर माइनस वन का स्क्वायर आपके पास क्या आ जाएगा? प्लस का वन। कैसे? माइनस वन का स्क्वायर है, इसको मैं लिख सकता हूँ minus one multiply by minus one, minus minus आपके पास क्या हो जाएंगे? प्लस, और वन मल्टीप्लाई बाई वन, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होता है। जब भी कोई भी नंबर के ऊपर स्क्वायर हो तो माइनस का जो साइन है वो खत्म हो जाता है। <coughs> अब यहां पे भी माइनस है और यहां पे भी माइनस है और ये सारे आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ये माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, प्लस का बन जाएगा। Four multiply by six multiply by fifteen, इसको कैलकुलेटर में देखेंगे, four multiply by six multiply by fifteen, ये आपके पास थ्री सिक्सटी के बराबर है, डिवाइडेड बाई सिक्स टू ज़र ट्वेल्व। अब इसको मजीद सॉल्व करो, ये आपके पास बराबर है माइनस का वन प्लस माइनस रेडिकल के अंदर 360 प्लस का वन थ्री सिक्सटी वन बन जाएगा, डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। अब 361 का स्क्वायर रूट आपके पास किसके बराबर है? तो अगर आप कैलकुलेटर का यूज करो या इसी तरीके से नंबर्स को चेक करते जाओ, यानी 18 को 18 के साथ मल्टीप्लाई करो क्या रिजल्ट आएगा, 19 19 के साथ मल्टीप्लाई करो क्या रिजल्ट आएगा। अगर ये कंप्लीटिंग स्क्वायर था तो इसी तरीके से आप उसको फाइंड आउट कर सकते हो। अगर आप कैलकुलेटर का यूज करेंगे तो बहुत ईजी होगा। रेडिकल के अंदर आप 361 पुट करो तो ये डायरेक्ट आपको रिजल्ट देगा 19 है। यानी जब मैं 19 को मल्टीप्लाई करूंगा 19 से तो ये मेरे पास किसके बराबर होगा? 361 के। और 361 का रेडिकल आपके पास किसके बराबर होता है? 19 के। कैसे? इसको मैं लिख सकता हूँ 19 मल्टीप्लाई बाई 19, इसको मैं लिख सकता हूँ 19 का स्क्वायर, स्क्वायर स्क्वायर रेडिकल्स कट जाएंगे, जस्ट आपके पास 19 आ जाएगा। तो यहां पर मैं चले ये बेसिक्स है, थोड़ा सा डीप में जाएंगे। तो ये आपके पास x is equal to minus का वन प्लस माइनस 361 को मैं लिख सकता हूं 19 मल्टीप्लाई बाई 19, या इसको मैं लिख सकता हूं 19 का स्क्वायर, और नीचे मेरे पास क्या है? 12 है। अब स्क्वायर और रेडिकल आपस में कैंसिल हो जाएंगे तो x आपके पास बराबर होगा माइनस का one plus minus 19 divide by 12। अब इस साइन को देखो, ये प्लस है और माइनस है, यानी x की एक वैल्यू के लिए आपने इसकी साइन को प्लस रखना है और दूसरे वैल्यू के लिए इसकी वैल्यू माइनस रखना है। तो अब x की दो वैल्यूज आएंगी।
दो वैल्यूज कैसे आएंगे? एक के लिए मैं x is equal to minus का वन, ये वाला प्लस उठाऊंगा 19 डिवाइड बाई 12, और दूसरे के लिए मैं x is equal to minus का वन, इस दफ़ा माइनस वाला उठाऊंगा माइनस नाइनटीन डिवाइड बाई ट्वेल्व। अब माइनस का वन प्लस का नाइनटीन एटीन अपॉन ट्वेल्व के बराबर है। छः दूनी बारह, नौ दूनी अठारह, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तो ये आपके पास थ्री बाई टू के बराबर हो जाएगा। और दूसरा आपके पास किसके बराबर है? माइनस का ट्वेंटी डिवाइड बाई ट्वेल्व, तो छः दूनी बारह, दस दूना बीस, तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस, ये फाइव डिवाइड बाई थ्री के बराबर, लेकिन माइनस का। तो x आपके पास दो वैल्यूज के बराबर है, एक थ्री बाई टू और एक minus five divide by three. So these are your roots, these are solution of quadratic equation. Thus the solution set is equal to minus का five divide by three comma three divide by two. ये आप इसको आगे पीछे लिख सकते हो, सेट के अंदर आप इसे आगे पीछे लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं करता। तो यही आपके पास फाइनल आंसर है। अब दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास एट एक्स का स्क्वायर माइनस का फोर्टीन एक्स माइनस का fifteen is equal to zero. तो आपने क्या लिखना है? Comparing, comparing with standard form of quadratic equation. Standard form of quadratic equation आपके पास ए एक्स का स्क्वायर माइनस का बी एक्स, सॉरी प्लस का बी एक्स प्लस का c is equal to zero के बराबर है। ये आपके पास standard form of quadratic equation है। तो यहां पर ए आपके पास किसके बराबर है? एट के बराबर है। A is equal to eight, b is equal to minus का fourteen, c is equal to minus का फिफ्टीन। तो माइनस के साइन के साथ आपने इनको उठाना है। बी आपके पास फोर्टीन के बराबर है और सी आपके पास माइनस फिफ्टीन के बराबर है। अब आपने लिखना है using quadratic formula. Quadratic formula आपके पास क्या है? X is equal to minus b plus minus radical के अंदर b का स्क्वायर माइनस का four a c divided by two a.
अब b की वैल्यू आपके पास माइनस फोर्टीन है तो एक माइनस ऑलरेडी मौजूद है, b की वैल्यू माइनस फोर्टीन है, इसको एज इट इज़ लिखना है, प्लस माइनस रेडिकल के अंदर माइनस का फोर्टीन का स्क्वायर माइनस का फोर, ए की वैल्यू आपके पास एट के बराबर है, सी की वैल्यू आपके पास माइनस फिफ्टीन के बराबर है, माइनस के साइन के साथ आएगा, और डिवाइड बाई टू ए, ए आपके पास एट के बराबर है। अब ये minus multiply by minus plus बन जाएगा और यह प्लस फोर्टीन के बराबर होगा, प्लस माइनस रेडिकल के अंदर माइनस फोर्टीन का स्क्वायर एक सौ छियानवे के बराबर है, ये आपके पास एक सौ छियानवे के बराबर है, माइनस खत्म हो जाएगा चूंकि पावर इवन नंबर है। फिर four multiply by eight multiply by fifteen, four multiply by eight multiply by fifteen, ये आपके पास चार सौ अस्सी के बराबर। अब यहाँ पे भी माइनस है, यहाँ पे भी माइनस है, ये माइनस के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये आपके पास फोर एटी के बराबर है। डिवाइड में आपके पास आठ दूनी सोलह है। अब एक सौ छियानवे प्लस चार सौ अस्सी, एक सौ छियानवे प्लस चार सौ अस्सी, ये आपके पास छः सौ छिहत्तर के बराबर। So this equal to fourteen plus minus radical के अंदर छः सौ छिहत्तर डिवाइडेड बाई सिक्सटीन। अब छः सौ छिहत्तर का आपने स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है। अब छः सौ छिहत्तर का जो आपके पास रेडिकल है वो आपके पास किसके बराबर है, छब्बीस के बराबर है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ फोर्टीन प्लस माइनस रेडिकल ख़त्म हो जाएगा, आपके पास जस्ट क्या आ जाएगा छब्बीस डिवाइडेड बाई सिक्सटीन। अब यहाँ से हम x के वैल्यूज़ को निकालेंगे। फाइनल स्टेप तक पहुँच चुके हैं। फाइनल स्टेप आपके पास क्या है, सो x आपके पास बराबर है fourteen plus minus twenty six divided by sixteen. अब यहाँ पे प्लस और माइनस है तो x के दो वैल्यूज आएंगे, एक प्लस का एक माइनस का। x equal to fourteen plus का उठाया ट्वेंटी सिक्स डिवाइडेड बाई सिक्सटीन, और दूसरा जो वैल्यू है आपके पास x equal to fourteen minus का ट्वेंटी सिक्स डिवाइड बाई सिक्सटीन। तो फोर्टीन प्लस का सिक्सटीन आपके पास फोर्टी डिवाइड बाई सिक्सटीन के बराबर है, एंड फोर्टी डिवाइड बाई सिक्सटीन आपके पास ये आपके पास फाइव बाई टू के बराबर है। तो x का एक रूट आपके पास क्या आया? Five divide by two. X equal to fourteen minus का ट्वेंटी सिक्स, ये आपके पास माइनस ट्वेल्व के बराबर होगा, ट्वेल्व बाई सिक्सटीन। तो इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा, चार तिया बारह, सॉरी थ्री से नहीं टू से, तो सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व एंड एट टू ज़ार सिक्सटीन, टू थ्री ज़ार सिक्स, फोर टू ज़ार एट, तो ये आपके पास minus three divide by four आ गया। तो x का एक रूट फाइव डिवाइड बाई टू और दूसरा root minus three divide by four है। तो thus the solution set is, thus the solution set is equal to, एक आपके पास फाइव बाई टू है एंड दूसरा आपके पास माइनस का थ्री डिवाइड बाई फोर है। So this is your final answer.